दोस्तों इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं कि NCL की तरफ से अब ओपन वैकेंसियाँ आएंगी या फिर नहीं आएंगी। जी हाँ दोस्तों, आपने थंबनेल पे देख के इसीलिए क्लिक किया होगा कि क्या NCL में वैकेंसी अब आएंगी या फिर नहीं आएंगी। तो चलिए दोस्तों, अपन यहाँ पे कुछ बात करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास किसी भी तरह का नोटिफिकेशन तो नहीं है कि मैं आपको बताऊँ कि NCL की वैकेंसी कब आएंगी कब नहीं आएंगी। यहाँ पे मैं कुछ फैक्ट के आधार पे आपको वीडियो प्रोवाइड कराने वाला हूँ कि अब NCL पे वैकेंसी आने के चांसेस कैसे हैं और कब तक आ सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात करते हैं कि NCL की प्रीवियस वैकेंसी ऑपरेटर वाली कब आई थी। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे स्पेशली ऑपरेटर वाली वैकेंसी को बात करूँगा क्योंकि दोस्तों माइनिंग सर्वेयर हो गया, सर्वेयर हो गया, इनके वैकेंसी तो सब्सिडरी से आती रहती है। कोल इंडिया लिमिटेड की जितने भी सब्सिडरीज है वहाँ से कभी ना कभी आती रहती है। बट बात आती है ऑपरेटर वाली वैकेंसी की। जो ऑपरेटर वाली वैकेंसी होती है ना, सिर्फ ओपन कास्ट माइनिंग से आती है। लेकिन दोस्तों अब बात करेंगे करीब 4 साल से यहाँ पे ओपन कास्ट वैकेंसी से ऑपरेटर वाली वैकेंसी नहीं आई है। तो दोस्तों इसी में तो आप सभी लोग को डाउट होता होगा कि क्या ऑपरेटर की वैकेंसी अब यहाँ पे नहीं आएगी। मैं यहाँ पे सभी ऑपरेटर की बात कर रहा हूँ, यहाँ ऑपरेटर की वैकेंसी आएंगी या फिर नहीं आएंगी। तो दोस्तों सबसे पहले बात तो यही पड़ती है ना, NCL पे ऑपरेटर की वैकेंसी तो खाली है, बट दोस्तों क्या होता है अब CIL यानी कि कोल इंडिया लिमिटेड सिस्टम क्या कर दिया है, यदि यहाँ पे वैकेंसी खाली है ना तो इस वैकेंसी को फुलफिल करने के लिए अदर सब्सिडरीज से मैन पावर को फिल कर दिया जाता है। इसलिए दोस्तों ओपन वैकेंसी बहुत कम आती है या फिर नहीं आती है। इसलिए आपने देखा होगा कि 2019 से लेके अभी तक HEMM operator की वैकेंसी नहीं आई है, ठीक है। और डिप्लोमा बेसिस वाली जो वैकेंसी है ना रेगुलर आ रही है, और जो 12th पास वैकेंसी थी, 10th पास वैकेंसी थी, वो वाली वैकेंसी यहाँ पे कम हो गई है। तो आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। बस मैं आपसे यही कहने वाला था। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, NCL पे अभी यदि आप मैन पावर बजट को पढ़ेंगे तो करीब 43-50 मैन पावर की कमी है, यानी कि यहाँ पे इतने लोगों की कमी है तो भी यहाँ पे काम चल रहा है। यहाँ पे इतने सारे लोगों को फिल किया जाना था, यानी कि 4350 लोगों की कमी है। इन लोगों को फिल करने के लिए दोस्तों वैकेंसी तो आना चाहिए, बट वैकेंसी नहीं आ रही है। लेकिन दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया, जो कोल इंडिया लिमिटेड सब होती है यहाँ पे क्या करती है, यदि किसी सब्सिडीज में ज़्यादा एम्प्लॉय हैं तो इस एम्प्लॉय को देख के भेज के यहाँ पे इस मैन पावर को कम कर देती है। इसलिए दोस्तों ओपन वैकेंसी बहुत कम आ पाती है। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपसे एक छोटा सा बात करना चाहूँगा। आप इसके लिए ट्विटर वगैरह कर सकते हैं कि आपकी रेगुलर वैकेंसी नहीं आ रही है या फिर जो भी वैकेंसी आती है ना, या तो अप्रेंटिसशिप बेस पे वैकेंसी आती है या फिर जो जिनका जो क्वालिफिकेशन ज़्यादा है उन्हीं के लिए वैकेंसी यहाँ पे आ रही है। तो दोस्तों आप थोड़ा सा रुक सकते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था इसके पहले 2019 पे वैकेंसी आई थी, अब यहाँ पे 4 साल हो रहे, 2023 हो गया, अभी तक ऑपरेटर बेस वाली वैकेंसी नहीं आई है। तो इसके लिए आप ट्विटर वगैरह कर सकते हैं, उससे आपको कुछ फ़ायदा मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सिर्फ इतना ही बताने वाला था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी।